अस्सलामु वालेकुम Pyare dosto, आज अल्लाह के वली की ऐसी Karamat रखने जा रहे हैं जो रेलवे ट्रैक के अंदर हुई। दोस्तों, रेलवे ट्रैक को जब अल्लाह के वली ने उखाड़ डाला, क्या थी वजह? एक सनसनीखेज वीडियो एक अल्लाह के वली की दयारगाह आपके सामने रखने जा रहे हैं, जिसे सुनकर यकीनन आप भी हैरत में पड़ जाएंगे। कैसे एक अल्लाह के वली की बारगाह में एक अल्लाह के वली के मजार से जब छेड़छाड़ करने की कोशिश की गई तो फिर उस अल्लाह के वली ने जो कुछ किया दोस्तों, देखकर दुनिया की आंखें फटी की फटी रह गई हैं। और आज तक उस अल्लाह के वादी का दरबार मौजूद है दोस्तों, जहां जायरीन पहुंचते हैं। और खुशनसीबी के साथ वह दयार कहीं और नहीं बल्कि मुल्क हिंदुस्तान भारत के अंदर मौजूद है। कौन सा वह दयार है? क्या थी वह सनसनीखेज Karamat जिसने बड़े बड़े अफसर के पसीने छुड़ा दिए और उस दयार को उसी जगह पर उनको छोड़ना पड़ा, और आज भी बड़े ही आन बान शान के साथ रेलवे ट्रैक के बीचों बीच वह दयार मौजूद है। दोस्तों, मैं पूरी जानकारी दूं उससे पहले अगर आप गैस कर सकते हो तो कमेंट करके बताएं उन अल्लाह के वली के दरबार का हाल, और अगर आप भी उन अल्लाह के वली के दरबार में गए हैं तो कमेंट करें दोस्तों। पूरा वाकया और उन अल्लाह के वली की वह Karamat बताने वाले हैं दोस्तों, जिसको यकीनन सुनकर आपका दिल मचल जाएगा। लेकिन उससे पहले गुजारिश है, रिक्वेस्ट है कि अगर आप पहली बार हमारे यूट्यूब चैनल पर विजिट किए हैं और अपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो जल्दी से हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और साथ में लगे बेल के बटन को भी ऑन कर दीजिए ताकि आने वाला हर वीडियो सबसे पहले आप तक पहुंच सके। चलिए दोस्तों, उम्मीद करते हैं कि आपने वीडियो को लाइक भी कर दिया होगा और चैनल को भी सब्सक्राइब कर दिया होगा। अब चलते हैं उस सनसनीखेज Karamat की तरफ जो एक अल्लाह के वली ने रेलवे ट्रैक में जाहिर की। Pyare dosto, बहुत तेजी के साथ उन अल्लाह के वली का दरबार आपकी निगाहों के सामने है। दुनिया जमाना इन्हें खम्मन पीर रहमतुल्लाह अलैह के नाम से जानती है। वह सनसनीखेज Karamat इनके द्वारा जहूर में आया दोस्तों, जिसको सुनकर, जिसको देखकर यकीनन आपका दिल भी मचल जाएगा। यूं तो दोस्तों, मुल्क हिंदुस्तान की मुख्तलिफ जगहों में अल्लाह के वली आराम फरमा रहे हैं और उन अल्लाह के वली के दरबार में ऐसी ऐसी Karamat हुई है जिनको देखकर आज भी लोग झूम उठते हैं। Pyare dosto और अजीजाने मिल्लत इस्लामिया, आपके सामने जो दयार है, दुनियाए जमाना खम्मन पीर रहमतुल्लाह अलैह के नाम से इनके दयार को जानती है। आपको बता दें कि इनकी दयार मुबारक रेलवे ट्रैक के ऊपर मौजूद है। दोस्तों, आपको यह भी बताते चलें बहुत तेजी के साथ कि यह दयार कहीं और नहीं बल्कि मुल्क के हिंदुस्तान की सबसे बड़ी रियासत उत्तर प्रदेश के लखनऊ में वाक़ है। जी हां दोस्तों, लखनऊ के charbag railway station का नाम आपने सुना होगा और इसी charbag railway station में यह मजार शरीफ मौजूद है जो साहिब मजार हैं। उनका नाम hazrat khumman peer रहमतुल्लाह अलैह है। Pyare dosto, hazrat khumman peer रहमतुल्लाह अलैह का दरबार आज से नहीं बल्कि लगभग 900 साल पुराना बताया जाता है। कोई कुछ वक्त बताता है तो कोई कुछ और वक्त बताता है, लेकिन यह बहुत ही पुराना मजार है। दोस्तों, यह उस जमाने की मजार है जिस जमाने में अंग्रेज मूल के हिंदुस्तान में राज किया करते थे और उनके द्वारा हिंदुस्तान के अंदर रेलवे बिछाया जाता था। उससे पहले दोस्तों, angrez hukoomat इस रूट में, इस रेलवे लाइन में रेल का लाइन बिछा रही थी।
कि उन लोगों के सामने अजीबोगरीब मंजर सामने आता है। होता यह कि वह लोग दिन को रेलवे ट्रैक बिछाते और रात होते ही वह रेलवे ट्रैक उखड़ जाता। उन लोगों को इस बात का पता ही नहीं चल रहा था कि आखिर वह दिन को रेलवे ट्रैक बिछाते हैं और रात होने के बाद वह रेलवे ट्रैक उखड़ जाता है। काफी परेशान थे और इस परेशानी के आलम में बहुत प्रयास किया कि उन लोगों को पता चल सके कि रेलवे ट्रैक आखिर उखड़ रहा है तो इसकी वजह क्या है, कौन रेलवे ट्रैक को उखाड़ देता है। दोस्तों, बहुत कोशिश करने के बावजूद भी अंग्रेजों को कुछ पता नहीं चलता है कि रेलवे ट्रैक के साथ यह हादसा कैसे हो रहा है। बहरहाल अंग्रेजों का जो अफसर था उसने यह अहद कर लिया, यह इरादा कर लिया कि आज मैं इस चीज का पता लगाकर ही रहूंगा कि आखिर इस रेलवे ट्रैक को उखाड़ता कौन है और जो भी रेलवे ट्रैक को उखाड़ता है उसको मैं सख्त से सख्त सजा दूंगा। बहरहाल दोस्तों, जिस जगह रेलवे ट्रैक उखड़ता था वह अंग्रेज अफसर रेलवे ट्रैक बिछाने के बाद, जैसा कि जानकारी दिया गया है, बताया गया है कि वह अंग्रेज का अफसर छुप कर बैठ जाता है किसी जगह पर और देखता है और रात होने का इंतजार करता है कि आखिर रात को रेलवे ट्रैक कैसे उखड़ता है। बहरहाल दोस्तों, जब रात हुई और रात के एक मखसूस वक्त में उस अफसर ने यह देखा कि रेलवे ट्रैक की जगह, यानी जिस जगह से रेलवे ट्रैक उखड़ता था, उस जगह अचानक से हरकत होने लगती है और अचानक से जिस तरीके से जमीन में दरार आने लगता है, उसी तरीके से रेलवे खुद ब खुद रेलवे ट्रैक वहां से उखड़ना स्टार्ट हो जाता है। दोस्तों, अंग्रेज अफसर ने जब इस मंजर को देखा तो वो रेलवे का ऑफिसर भी हैरान रह गया, वह अंग्रेज हैरान रह गया। उसको इस बात की समझ में नहीं आई कि आखिर यह कैसे हो सकता है। This impossible, कोई आदमी नहीं है, कोई मेन नहीं है, लेकिन विदाउट मैन रेलवे ट्रैक उखड़ रहा है। सुबह होती है दोस्तों, वह इंसान लोगों को बताता है, लेकिन सब के सब हैरत में थे। फिर दूसरा दिन जब ऐसा होता है, वह रेलवे अफसर जब सोता है, उस रेलवे अफसर को ख्वाब में एक बुजुर्ग का दीदार होता है और वह कहते हैं कि जिस जगह पर तुम रेलवे ट्रैक बिछा रहे हो उस जगह पर Allah ke wali ka mazar हुआ करता था, जिसको तुम लोग पामाल करके वहां रेलवे ट्रैक बिछा रहे हो, और अगर तुम उस जगह पर रेलवे ट्रैक बिछाने की कोशिश करोगे तो चाहे जितनी कोशिश कर लो वहां पर रेलवे ट्रैक बिछ नहीं सकता है, वह उखड़ जाएगा, वह वहां से नेस्तो नाबूद हो जाएगा। जब इस बात की जानकारी रेलवे ट्रैक के अफसरों तक पहुंची तो रेलवे ट्रैक के अफसरों ने भी अपनी निगाह से देखा कि बगैर किसी इंसान के रेलवे ट्रैक वहां से उखड़ जाता था, तो उन लोगों को यह पता चल गया कि कोई अदृश्य शक्ति जरूर है जो रेलवे ट्रैक को उखाड़ती है, और इस जगह से अगर रेलवे ट्रैक को बिछाया गया तो यह मुमकिन नहीं है कि रेलवे ट्रैक बिछ जाएगा। बहरहाल दोस्तों, इस मजार को जस्ट बगल में थोड़ा सा सरका दिया जाता है ट्रैक को, और उसके बाद रेलवे ट्रैक बिछाया जाता है। रेलवे ट्रैक को भी आप देख रहे हैं और मजार शरीफ को भी आप देख रहे हैं दोस्तों। तो यह दरबार, यह दास्तान hazrat khumman peer रहमतुल्लाह अलैह की है, जो कि लखनऊ के charbag railway station में यह दरबार आलीशान रोजा मुबारक मौजूद है hazrat khumman peer रहमतुल्लाह अलैह का, जहां आज भी जायरीन जाते हैं और अपनी मन्नत रब की बारगाह में रखते हैं और रब से अपनी मुरादों को पाते हैं।
दोस्तों, यह सनसनीखेज वाकया है Allah ke wali hazrat khumman peer रहमतुल्लाह अलैह का। उनके ऊपर से जब रेलवे ट्रैक बिछाया गया तो रेलवे ट्रैक खुद ब खुद उखड़ जाती थी। Pyare dosto, अगर आपने भी hazrat khumman peer रहमतुल्लाह अलैह के दरबार का दीदार किया है तो कमेंट बॉक्स में हमें जरूर बताएं। उम्मीद करते हैं आपको यह वीडियो पसंद आई होगी। वीडियो पसंद आई हो तो दिल से लाइक करें, अपने दोस्तों के साथ इस वीडियो को ज्यादा से ज्यादा शेयर करें और अगर आपने हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो अभी सब्सक्राइब करें और साथ लगे घंटे पर भी जरूर क्लिक करें ताकि इसी तरह की वीडियो आपको मिलती रहे। मिलेंगे एक और नई वीडियो के साथ, तब तक के लिए अल्लाह हाफिज।